आपका स्वागत है अब रुख करते हैं आज की हेडलाइन्स पर नापुर में राइफिल और पिस्तों लेकर कार में घूम रहे तड़िपार अपरा दें योजनावड़ दिलिके से आरोपियों को धर्दबोचा उच्छिस तरिये तक्निकी टीम केरेगी कलमना फूपरामने की चार्च राष्ट्रिय राजमार का प्राधिकरन दिलिये ने एक्सपोर्ट टीम का किया गठी और शादी शुदा युवक ने क्या धोकी से रचाया प्रेंग दिवा है यूति के साथ किया दुशकर नंदन्वन पूली स्टेशन का मामना और अब खबरे विस्तार से क्राइम ब्रांच की टीम ने योजना बद्ध तरीके से एक तड़ीपार अपराधी को गिरफतार किया पुलीस को जानकारी मिले थी कि एक अपराधी लगजरी कार में हतियार लेकर घूम रहा है पुलीस ने उसकी गतिवीदियों पर निगरानी रखी और मंगलवार देर रात उसे नंदन्वन थाना क्षेतर में गिरफतार किया गया कार की तलाशी लेने पर पुलीस को राइफिल और पिस्तॉल बरा मत हुई पकड़ा गया आरोपी संघर्ष नगर कामठी रोड निवासी चेतन मधुकर में श्राम बताया गया पुलीस ने बताया कि चेतन के खिलाफ कई आपराधिक मामले तर्च है उसकी आपराधिक गतिवीदियों पर लगाम कसने के लिए एक वर्ष के लिए नाकपुर जिले से तड़िपार किया था क्राइम ब्रांच की यूनिट चार को जानकारी मिली थी कि चेतन पिछले कुछ दिनों से शहर में ही घूम रहा है उसके पास हत्यार भी है खबर के आधार पर पुलीस ने उसकी गतिवीदियों पर निगरानी शुरू की जानकारी मिली की चेतन अपनी परिजित महिला से मिलने दर्शन कॉलनी परिसर में आता है खबर के आधार पर पुलीस ने परिसर में जाल विछाया मंगलवार देर राज चेतन कार से दर्शन कॉलोनी मैदान के पास गूमता दिखाए दिया तुरंत पुलीस ने उसे दबोचा कार की तलाशी लेने पर पहले चेतन के पास माउजल बरामत हुआ उसकी मैगजीन में तीन जिन्दा कार्टूस भी थी तब पुलीस ने बारीकी से पूरी कार की चांच की कार की डिक्की में दो बोर की लोड़ेट ट्राइफल भी मिली चेतन ने पुलीस को बताया कि हत्यार उसके मित्र ने रखने दिये थे पुलीस ने उसे भी आरोपी बनाया है और तलाश चारी है पुलिस ने दो हत्यार, तीन मोबाइल और लगजरी कार सहित 41 लाग रुपए का माल जब्त किया है। चेतन मदुकर मेशरावन तीन कार्थूसे और डबल बोर बंदुक आने कार्थूस में आज़े। राष्ट्रिय राजमार्ग प्राधिकरन दिल्ली की और से पार्डी फ्लायोवर गिरने की जांच के लिए एक्सपर्ट कमिटी का गठन किया गया। 19 अक्टूबर की राध को पार्डी फ्लायोवर का एक सेग्मेंट गिर गया था जिसे प्राधिकरन ने गंभीरता से लिया है। बयान जारी कर बताया गया है कि इसके लिए उच्चसतरिय तक्नीकी टीम का गठन कर गया है जो जांच करेगी। कि बेरिंग कॉलाप्स होने के कारण यह घटना हो सकती है। कमिटी की जांच के बाद ही इसका खुलासा हो पाएगा। NHAI का कहना है कि अन्य पिलरों पर इसका कोई विपरित असर नहीं पड़ा है। पिलर साथ और आठ को जनवरी 2018 में लगाया गया था। तब से अब तक जांच की गई। लासा मुंबई ने कई बार इसकी जांच की थी। बेगरिंग का निर्मान Metal Engineering and Treatment Company Private Limited की और से किया गया है। वरतमान में निर्मान कारिय को रोक दिया गया है। जांच होने के बाद ही दोबारा कारिय शुरू किया जाएगा। इस बीच कितने का नुकसान हुआ है। या इस अब सबको यह काफी आश्चर्य हो रहा है कि एक लोकल कमपनी को प्रोजेक्ट का काम सौप आ गया था। उसके बाद भी इतना विलंब होना दुर्भागे की ही बात है। लेट तो लेट अब सेग्मेंट किरने के बाद स्थानिय कमपनियों की कारिय प्रणाली पर भी है। धवल चेतन सोनी के खिलाफ मामला दर्च किया है। पुलिस से प्राप्त जानकारी के अनुसार वर्ष 2019 में धवल केक लेने के लिए शौप में गया। वही दोनों की पहचान हुई। धवल ने उसे अपने प्रेम जाल में फसाया और अविवाहित होने की जानकारी दी। द धवाह के लिए दबाव डालने पर पहले तो टाल मटूल करता रहा। जब बात बिगडने लगी तो कोरोना का हवाला दे कर घर में हार पहना कर जूटा विवाह रचा लिया। फरवरी महीने में उसने पिडिता को अपने घर ले जाने का जासा दिया। गोंदिया ना जाते हुए दुर्ग में एक मकान लेकर रहने लगा। बहाँ उसके दोस्तों ने पिडिता को बताया कि धवल पहले से ही शादी शुदा है। पिडिता ने जाच पड़ताल कर धवल के घर का पता निकाला। तब पता चला कि धवल की शादी पहले ही हो चुकी है और उसे एक बच अतनी से विवाद होने लगा। इसलिए धवल ने पिडिता के अशलील फोटो और वीडियो सोशल वीडिया पर वायरल कर दिये। पिडिता ने मामले की शिकायत पुलीस से की। पुलीस ने विविद धाराओ के तहट मामला दर्च कर धवल की तलाश शुरू कर दी है। पुलीस से प्राप्त जानकारी के अनुसार विगत 17 अक्टूबर की शाम बेलदार नगर नरसाला रोड निवासी मंगला हरीभाव शेठे सेलू से स्टी बस में सवार होकर नाक पुराई। गनेश पेट बस टैंड पर उतर गई। फिर घर जाने के लिए आटो में सवार रास्ते में महिला चोरों ने मंगला के गले से एक लाक रुपए की सोने की चैन चोरी कर ली। उनकी शिकायत पर गनेश पेट पुलीस ने मामला दर्ज किया। क्राइम ब्रांच का सेंदमारी विरोधी दस्ता भी जांच में जुड़ गया। सेसी टीवी कैमरे की किया गया। सोने की चैन, मोबाइल फोन और आटो सही दो लाक रुपए का माल जप्त किया गया। रवी आरोपी महिलाओ को अलग-अलग स्थानों पर ले जाता था। वहार सबारी के हिसाब से भाड़ा तै कर महिलाओ को बैठाता था। रास्ते में तीनों महिलाएं जेव का सामना करना पड़ता है। संकृत कच्रे का वैज्यानिक पद्दती से सिमित समय में निप्टारा करने के लिए उचित नियोजन करने के निर्देश महापौर दयाशंकर तिवारी ने कच्रा संकलन करने वाली कमपनी और अधिकारियों को दिये। खामला से जैताला मार्गपर्स्थी ट्रांसफर स्टेशन के चलते परिसर में निरंतर दुर्गंदी का वातावरन रहता था। इसके अलावा ट्रांसफर स्टेशन के आसपास सुवरों का ताता लगा रहता था। सडग किनारे ही ट्रांसफर स्टेशन तथा सुवर होने से कई बार दुरघटनाई हुई है परिसर में उचित नियोजन के अभाव और कच्रा संकलन करने वाली कमपनी की बेतर तीप कार्य प्रनाली के चलते लोगों को परिशानी जेल लिपड रही थी इस परिशानी के लिए संबंदित स्वच्चता निरिक्षक को कारण बताओ नोट तदा संबंदित कमपनी पर जुर्माना ठोकने के निर्देश महापौर ने दिये उन लेकनिया है कि घरों से संकलित कच्रे को ट्रांसफर स्टेशन पर ले जाया जाता है जहांसे बड़े वाहनों से डंपिंग यार्ड स्थाना अंतरित होता है किन्तु लंबे समय तक ट्र सब जानना चाते हैं मेरा फेवरिट कालर मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन मेरी फेवरिट डिश पर कोई ये नई पूछता कि फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूं अरे यार जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे तेस तक पहुंची जाता है सुरुची मसाले खाने में हो रुची तो घर लाये सुरुची अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूल होने चीए जो देता है Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टिटूट है जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पितालिटी और टूरिजम मनेजमेंट साथ ही यहां कैंपस इंटर्व्यू, गाइदेंस बाइंडस्री एक्सपर्ट, प्रक्तिकल ट्रेनिंग अट एरपोर्ट, एक्सपर्ट फाकल्टी, परस्नल Break के बाद आपका स्वागत है और भोजना ले, राद 12 बजे तक तथा अन्य आस्थापना राद 11 बजे तक संचालित हो सकेंगे। कोरोना के नियमों का पालन करना अनिवार्य है, सैनिटाइजर, मास्क, आदी का पालन करना जरूरी होगा। इन आदेशों का उलंगन होने पर संबंदित व्यक्ति, दुकान या सबोह के खिलाफ संक्रमन प्रतिबंधक कानून 897 तथा IPC के तहत कानूनी कारवाई की जाएगी। उलेकनिया है कि राज्य में कोरोना की स्थितिय नियंत्रित होने के कारण ब्रेक दचेन के नाम परलगातार पाबंदियों में शितिलता दी जा रही है। राज्य सरकार की और से आदेश जारी होते ही मुंबई पूने जैसे शहरों में उसी दिन दिशा निर्देश लागू भी किये जाते हैं। किन्तो शहर में हर समय एक दिन देरी से इन निर्देशों पर अमल होते आया है। इसी तरह का अनुभव मंगलवार को सरकार की और से जारी निर्देशों में भी देखा गया। जानकारों के अनुसार राज्य सरकार की और से एक ही दिन में सभी सम्मंदितों को दिशा निर्देशों के प्रती भेजा जाता है। स्थानिय स्थर पर इसे लागू करने के अधिकार मनपा आयुक्त या जिलाधिकारी के पास है यही कारण है कि उनके द्वारा दिशा निर्देश जारी होने तक संभरम की स्थिती बनी रहती है Population Best Cancer Registration यानी PBCR द्वारा नाखपुर जिले में किये गए सर्वेक्षन के अनुसार सबसे अधिक 33% ओरल कैंसर के मरीज मिले वही दूसरे स्थान पर ब्रिस्ट कैंसर के मरीज पाए गए जबकि गरभाशे कैंसर के मरीजों की भी संख्या बढ़ने लगी है इसमें कई मरीजों को यह भी पता नहीं था कि वे बिमारी के चपेट में आ चुके है Indian Council of Medical Science के Population Best Cancer Registration और Hospital Best Cancer Registration के 109 केंद्र है यह केंद्र अलग-अलग जिलोवे हैं इन केंद्रों के माध्यम से जानकारी एकतरित की जाती है पी बी सी आर द्वारा हर वर्ष सर्वे किया जाता है जिले में किये गए सर्वे में चौकाने वाले तत्य सामने आए ब्रिस्ट कैंसर के 28 प्रतीशित मरीज पाए गए वही गर्भाशे के कैंसर के 27 प्रतीशित मरीज मिले लंग्स कैंसर और अननलिका कैंसर के भी मरीज मिले राश्टर संत तुक्डोजी कैंसर अस्पताल के डॉक्टर आर वी रंदीवे वरिष्ट कंसल्टन डॉक्टर बी के शर्मा ने बताया कि ग्रामिन भागों में तंबाखु का अधिक सेवन किये जाने से मुखे कैंसर के मरीज बड़े है इसमें कुछ मरीज थानिय स्थर पर इलाज भी करा रहे है जबकि कईयों को तो पता ही नहीं है कि उन्हें कैंसर ने जकड लिया है इंडियन काउंसिल औफ मेडिकल रिसर्च तथा नैशनल सेंटर फॉर डिसीज इन्फरमेटिक्स द्वारा जारी किये गए फैक्ट फाइंडिंग के अनुसार कैंसर की वज़े से आगामी चार वर्षों में राज्य में स्वास्थे के लिए गैरा संकट निर्मान हो सकता है कैंसर रोगियों की संख्या में तेजी से वृद्धी होगी दोहजार पच्चीस तक महिलाओ में 11.1 प्रतिशत तथा पूरुषों में 10.9 प्रतिशत बिमारी बढ़ जाएगी राष्ट्र संथ तुक्णोजी महाराज नाकपुर विद्याबिट द्वारा 26-30 अक्टूबर तक विद्यारती संसत का आयोजन किया गया है आयोजन हेतों गटित समीतियों में एक ही चात्र संगटन को शामिल किये जाने का आरोप लगाते हुए बुद्वार को विविद्व चात्र संगटनों की और से दिन भर आंदोनन किया गया NSUI ने विश्व विद्याले के नियमों की होली जलाई राष्ट्रिय ओबिसी विद्यारती महासंग व युवा सेना ने अपनी नाराजगी प्रकट की NSUI जिलाद ध्यक्ष आशिश मंडपे ने उपकूलपती से मुलाकात कर छात्रों की विविद्व समस्याओं के बारे में शिकायत की साथी विद्यारती संसत के आयोजन में एक विशिष्ट राजकीय पार्टी से संबंदित विद्यारती संगटन के पदादिकारी व कार्यकरताओं को समीतियों में शामिल करने का विरोध किया बाद में बाहर निकल कर विश्व विद्याले के नियमों की होली जलाई वही राश्ट्री और OBC विद्यारती महासंग वई यूवा सेना के कार्य करता भी पहुचे उपकूलपती से चर्चा कर अपना विरोध किया चर्चा के दोरान उपकूलपती ने बताया कि आयोजन समिती में किसी भी राजकिय पार्टी के पदाधिकारी को शामिल नहीं किया गया है विश्व विद्याले को प्रतिमा को दुमील करने का प्रयास किया जा रहा है दिवाली जैसे त्योहार पर दूसरे शहरों में काम करने वाले अपने घरों को लोटते है कोई पूने से नाकपूर आता है तो कोई यहाँ से अन्य शहरों में जाते है अपने घर पहुचने के लिए कई ट्रेन का सहारा लेते है तो कुछ बस का सफर करते है लेकिन तियोहारों के मौसम में ट्रेंड की जहां टिकेट मिलना मुश्किल हो जाता है तो वही बसों का किराया आस्मान चुने लगता है ले देकर महेंगाई का फटका यात्रियों को ही लगता है इस बार डीजल की बड़ी दरों के कारण बस यात्रियों को कुछ ज्यादा ही जेवे डिली करनी पड़ रही है महंगे डीजल के कारण बस संचालकों ने किराया बढ़ा दिया है इसके चलते एन दिवाली जैसे त्योहार पर यात्रियों को दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है पूने, सोलापूर, कोलापूर, औरंगबाद, नाशिक, मुंबई, भोपाल, राइपूर, जबलपूर, सहित, अन्या जगहो का किराया बढ़ चुका है देखा जाये तो कोरोना काल में बिगडी बस वालों की स्थिती अब भी बहुत अधिक नहीं सुद्री है दिवाली के समय बसों की फेरिया बढ़ जाती है इसमें कई बार यहां से खाली बसों को भी भीजना पड़ता है इसके चलते किराया में बढ़ोतरी करनी पड़ती है लेकिन हर बार की तरह इस बार work from home की वज़े से पूने हैदराबाद से आने वालों की संख्या कम है वही यहां से जाने वालों के संख्या भी बहुत अधिक नहीं है कोरोना काल में ठप पड़ा व्यवसाय अब भी पट्री पर नहीं आया है नाकपुर से जहां पहले 500 बसों का संचालन होता था वही अभी मात्र 250 बसे ही चल रही है 250 बसों में से भी कुछ बसों को यात्री नहीं मिलने के कारण रद्द करना पड़ रहा है यानी 50 प्रतिशत से कम पर बिजनेस आ गया है यात्री नहीं मिलने और इंशॉरंस के साथ टायर्स डीजल सहीत अन्य चीजें महंगी होने से ट्रैवल संचालकों को अपना व्यवसाय तक बंद करना पड़ा है इस समय डीजल जहां आसमान पर पहुँच गया है वही टायर 10 प्रतिशत और इंशॉरंस 5 से 10 प्रतिशत महंगा हो गया है ऐसी स्थिति में बसों की किस निकालना भी मुश्किल हो रहा है नागपूर से मलकापूर तथा वर्धा से सिंध खेड राजा राष्ट्रे महमार्ग की दुर्दशा को लेकर अधिवक्ता अरुन पाटिल की और सी हाई कोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई याचिका पर बुद्वार को सुनवाई के दौरान याचिका करता द्वारा अरजी दायर की गई जिसमें नाकपूर अमरावती महमार्ग परस्थित साथ तवरी में गड़े के कारण हुई दुर्गटना में चार लोगों की जान जाने पर अदालत का ध्याना करशित किया गया जिसके बाद नयायदिश सुनिल शुक्रे और नयायदिश अनिल किलोर ने पुलिस से संपूर्ण रेकॉर्ड प्रस्तुत करने के आदेश चारी किये या चिका करता की और से पैरवी कर रहे अधिवक्ता फिर दौस मिर्जा ने कहा कि गड़े से बचने के लिए ड्राइवर ने प्रयास किया जिसकी वज़े से दुर्गटना हुई इस संदर्भ में अब तक राष्ट्रिय महामारग प्रादिकरन द्वारा कोई ज़वाब दायर नहीं किया गया है सुन्वाई के दोरान राष्ट्रिय महमार्ग प्रादीकरन की और से पैरवी कर रहे वकील ने कहा कि कॉंडाली पुलिस थाना के अंतरगत यह दुरगटना हुई है कॉंडाली पुलीस से जानकारी मांगे जाने पर उन्होंने केवल F.I.R. की कॉपी मुहया कराई है जबकि अब तक स्पोर्ट पंचनामा और गवाहों के लिए गए बयान उपलब्द नहीं कराए गए है NHAI की और से जानकारी उजागर किये जाने के बाद अदालत ने स्पोर्ट पंचनामा एवमन्य दस्तावेश तुरंत उपलब्द कराने के आदेश दिये साथ इस दुरगटना की केस डायरी भी अदालत के समक्ष प्रस्तुत करने के आदेश कुंडाली पुलीस को दिये अदालत ने सरकारी वकील को इस संदर्ब में आवश्यक्ता अनुसार कारिय करने की हिदायत दी सुनवाई के दौरान NHAI की और से हलफ नामा दायर कर बताया गया कि अमरावती से लेकर तलेगाओ तक सड़क का रक रकाव नहीं किये जाने को लेकर मैसर्स IRB तलेगाओ अमरावती टोलवेज लिमिरेट कमपनी पर जुर्माना लगाने का निर्ने लिया गया अदालत ने आदेश में कहा कि बहले ही जुर्माना ठोकने का निर्ने लिया हो लेकिन जुर्माना वसूल किया गया या नहीं इसे लेकर किसी तरह का स्पष्टिकरन उजागर नहीं किया गया है अतहा पूरी जानकारी दो सब्ताह में देने के आदेश दिये तो वीकेवी नियूस के सुबागे प्राइम टाइम में अब तक के लिए इतना ही आप से फिर मुलाकात होगी तब तक देखते रहिए वीकेवी नियूस नमस्कार